Friends, have a good day. I hope आप लोग मस्त हैं, स्वस्थ हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए आज हम लोग बात करेंगे Acid Base और Buffer solution के बारे में। तो सबसे पहले आइए जानते हैं Acid क्या होता है। Acid is a substance which give hydronium ion, that's mean H plus ion in aqueous solution is called acid. मतलब ऐसा कोई सब्सटेंस जो जलीय विलयन में H plus ion, that's mean hydronium ions को प्रोड्यूस करता है, रिलीज करता है, वो क्या होता है? Acid होता है। तो हम कह सकते हैं the acidity is directly proportional to the concentration of H plus ion in the solution. मतलब जितना ज़्यादा H plus ion जो सब्सटेंस रिलीज करेगा वो उतना ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग Acid होगा। जी हाँ, जिसके पास जितना H plus ion हो सॉल्यूशन में वो उतना ही स्ट्रॉन्ग Acid होगा। सेकेंड पॉइंट क्या है? Acid turns blue litmus paper into red. मतलब Acid जो होता है वो नीले लिटमस पेपर को लाल में बदल देता है, रेड कलर में बदल देता है। मतलब एक लिटमस पेपर होता है कागज़ की तरह, वो लैब में आसानी से मिल जाता है। तो उसको जब आप Acid में डिप करोगे तो क्या होगा, blue litmus paper is change into red, उसका ब्लू कलर रेड में चेंज हो जाएगा। एंड थर्ड पॉइंट क्या है, Acid है पीएच लेस देन सेवन। मतलब पीएच स्केल होता है जिससे एसिडिटी मेजरमेंट की जाती है। उसमें क्या होता है, अगर सात से नीचे है किसी सब्सटेंस का पीएच वैल्यू तो क्या होता है, Acid होता है। और यहाँ पर भी एक पॉइंट होती है ये कि अगर सात से नीचे है, मतलब एक दो तीन चार के पास है, तो वो मोर एसिडिक होता है in comparison to seven eight seven. ठीक, तो मतलब सात से नीचे है तो एसिडिक है, अगर सात से ऊपर है तो वो बेसिक होता है। एंड लास्ट पॉइंट क्या है, Acid है श्योर इन टेस्ट। मतलब Acid जो होता है वो खट्टा होता है, जैसे संतरा हो गया, नींबू हो गया, विनीगर मतलब सिरका हो गया, पाइन एप्पल हो गया, इन सब में क्या होता है, Acid होता है। और एग्जाम्पल क्या है यहाँ पर, C S three C S two C double O H, मतलब विनीगर्स का एक फॉर्मूला है। और विनीगर्स क्या होता है, सिरका, वो कैसा होता है, खट्टा होता है। तो अब नेक्स्ट पॉइंट क्या है, Base के बारे में बात करते हैं। Base is a substance, base मतलब एल्कली, ठीक है, एल्कलाइन से लिया गया है यहाँ पर। A substance which give hydroxyl ion, that's mean OH minus ion in aqueous solution is called base. मतलब ऐसा सब्सटेंस जो एक्वस सॉल्यूशन में hydroxyl ion, that's OH minus ion produce करता है, वो क्या होता है, Base होता है, यानी एल्कली होता है। वहां पर क्या था, H plus ion जो प्रोड्यूस करेगा वो एसिडिक होगा। यहाँ पर क्या है, Base के कंपैरिजन में यहाँ पर है OH माइनस आयन, जो हाइड्रोक्सिल आयन जो जितना ज्यादा प्रोड्यूस करेगा वो उतना ही basic in nature, that mean alkali in nature होगा। जैसे कि आ, कोई सब्सटेंस है वो जितना ज्यादा, मतलब यहाँ पर भी कह सकते हैं द बेसिसिटी यानी alkalinity is directly proportional to the concentration of OH in the aqueous solution. जितना ज़्यादा OH का वैल्यू, जितना ज़्यादा OH की क्वांटिटी होगी उस एक्वस सॉल्यूशन में, उतना ज़्यादा वो acidic in basic in nature होगा। एंड Base का सेकंड पॉइंट क्या है, turns red litmus paper into blue, just acid के अपोजिट। मतलब वहां पर क्या था, ब्लू चेंज इनटू रेड, यहाँ पर क्या हो रहा है, लिटमस पेपर, अगर आप Base कोई सॉल्यूशन है उसमें आप लिटमस पेपर को डुबाते हैं, डिप करते हैं, तो वो red colour change into blue, यहाँ पर रेड ब्लू में चेंज हो जाता है। एंड नेक्स्ट पॉइंट क्या है, base है पीएच मोर देन सेवन। वहां पर क्या था, बेस लेस देन सेवन, और यहाँ पर क्या है, pH value more than seven है। यहाँ पर क्या होता है, सात के ऊपर जितनी ज़्यादा वैल्यू होती है उतना ही ज़्यादा बेस अल्कली इन नेचर हो जाता है, ठीक है। और लास्ट पॉइंट क्या है, बेस यानी alkali have a bitter in taste, मतलब यहाँ वहाँ क्या था खट्टे, और यहाँ पर क्या है कड़वा इन नेचर के होते हैं, कड़वा होता है। एग्जाम्पल लें अगर तो एग्जाम्पल में C H three C H two O H, मतलब यहाँ अल्कोहल का फॉर्मूला है ये, और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ग्रुप लगा हुआ है वो क्या है, बेसिक ग्रुप है। आप आसानी से भी देख सकते हैं यहाँ पर। जैसे मान लीजिए अगर ओ एच कार्बोक्सिलिक यहाँ कहीं भी किसी भी कंपाउंड में देखें आप तो अगर जा, तुरंत जान जाइए कि वो एसिडिक इन नेचर का होगा, और अगर ओ एच यानी अल्कोहलिक ग्रुप लगा है वो बेसिक इन नेचर का होता है। तो ये तो हो गया एसिड और बेस के बारे में। अब बात करते हैं इसके एसिड और बेस के आधार पर कुछ थियरीज यहाँ पर दी गई थी। तो मोस्टली सिक्स थियरीज थी, जिसमें से हमें केवल यहाँ पर तीन थियरीज पढ़नी है। कौन कौन सी? Arrhenius Theory पढ़नी है, Bronsted Lowry Theory पढ़नी है, Lewis Theory पढ़नी है, ठीक है। इसमें से ये थ्री थियरीज इसमें इंपॉर्टेंट हैं। तो सबसे यहाँ पर हमें एक बेनिफिट्स पॉइंट क्या मिल जाता है, प्लस पॉइंट ये मिलता है कि आप आसानी से इसका नोट्स भी बना सकते हैं एग्जाम के लिए, प्रैक्टिकल के लिए, और अच्छे मार्क गेन कर सकते हैं। तो बिल्कुल आप नोट्स भी बना लीजिए। हमने यहाँ पर बिल्कुल जैसे नोट्स बनाया है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसी को इंक्लूड किया है, आप नोट्स बना सकते हैं। तो हम पॉइंट की बात करें अगर फर्स्ट पॉइंट की, तो यहाँ पर क्या है, आर्हेनियस होता है। आर्हेनियस, तो आर्हेनियस की बात करें तो according to Arrhenius theory acid is a substance which when dissolve in water give H plus ion, that's mean hydronium ion called acid. जैसे कि आपने वहां पर अभी एसिड का डेफिनेशन पढ़ा ना, वही ये Arrhenius Theory भी कह रही है। मतलब ऐसा कोई सब्सटेंस आर्हेनियस के अकॉर्डिंग कि जो हम किसी वाटर में अगर डिसॉल्व करें, घोलें अगर किसी सब्सटेंस को, तो वो H प्लस आयन प्रोड्यूस करता है, तो वो क्या होता है, एसिड होता है। एग्जाम्पल में C H three C W H, मतलब यहाँ पर होता है एथेनॉइक एसिड। ये क्या होता है, अगर हम वाटर में इसे डिसॉल्व करेंगे तो यहाँ पर कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगा हुआ है ना, ये एसिडिक इन नेचर तो है ही। तो यहाँ जब हम वाटर में डिसॉल्व करेंगे तो क्या होगा, C H three C double O acetone में ये आयन में ब्रेक हो जाएगा और ये हाइड्रो हाइड्रोनियम आयन में ब्रेक हो जाएगा। तो यहाँ H प्लस मिल रहा है, तो दैट ये हमें क्लियरली बता रहा है कि ये एसिड इन नेचर का है, ठीक है। एंड नेक्स्ट पॉइंट क्या है, बेस की तरफ। Base is a substance which when dissolve in water give OH minus OH ions called base. मतलब ऐसा सब्सटेंस जो हम वाटर में डिसॉल्व करें वो H प्लस नहीं OH माइनस आयन दे तो वो क्या होता है, बेस होता है, ठीक है। जैसे एग्जांपल NaOH वाटर में डिसॉल्व किया हमने, यहाँ हमें सोडियम प्लस के में मिल गया और यहाँ पर OH निगेटिव में मिल गया, तो ये क्या होता है, बेस होता है, ठीक।
अब बात करते हैं कुछ लिमिटेशन है इस Arrhenius theory की। उनमें लिमिटेशन क्या था, this theory does not explain acidic and basic property of the substance in non aqueous solution. इन्होंने तो एक्वा सॉल्यूशन मतलब जलीय विलयन में तो सब्सटेंस को बता दिया कि अगर H प्लस देंगे तो एसिड होंगे, OH देंगे तो बेस होंगे, लेकिन अब नॉन एक्वस अगर जल में ना घोलें ऐसे ही बताना हो तो ये उस थ्योरी के अकॉर्डिंग एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाए। ये सबसे बड़ी एक ये कमियां हो गई। तो आरहेनियस लिमिटेशन के बाद एक दूसरी थ्योरी प्रोड्यूस हुई जिसे हम Bronsted Lowry Theory बोलते हैं। इन्होंने भी इस बेस के ऊपर एक theory the. According to the Bronsted Lowry theory, acid is a substance which donating protons H plus. वहां पर H plus hydronium ion था, यहाँ पर H plus क्या हो रहा है, प्रोटॉन हो रहा है, ठीक है। तो ये कह रहे हैं ऐसा सब्सटेंस जो क्या करता हो, प्रोटॉन डोनेट करता हो, मतलब HCl, example देखें तो HCl hydrochloric acid plus NH3, ठीक है, इसको एरो क्लोरीन निगेटिव चार्ज चला जाता है। यहाँ पर क्या होता है, क्लोरीन ब्रेक हो रहा है, ठीक है, क्लोरीन HCl break हो रहा है, यहाँ ब्रेकिंग हो रही है, तो यहाँ क्लोरीन निगेटिव चला जाएगा, ठीक। और यहाँ का जो क्लोरीन के पास एक हाइड्रोजन है वो यहाँ पर NH4 के साथ मिल जाएगा, NH4 आएगा, तो जो नाइट्रोजन की वैलेंसी है वो क्या होता है, अकॉर्डिंग टू वैलेंसी यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ ही जाएगा, ठीक। तो ये क्या कर रहा है, प्रोटॉन को गेन कर रहा है। ये क्या हो जाएगा, अगर प्रोटॉन ले रहा है तो क्या होगा, एसिडिक इन नेचर होगा, ठीक। और दूसरी दूसरी पॉइंट क्या है, बेस के अकॉर्डिंग, तो according to the Bronsted Lowry theory, base is a substance which capable of accepting a protons which requires of a lone pair of a electron to bond the H plus। मतलब कह रहे हैं वहां क्या था, बेस क्या कर रहा है, प्रोटॉन को डोनेट कर रहा है, यहाँ सॉरी एसिड क्या कर रहा है, प्रोटॉन को डोनेट कर रहा है, यहाँ बेस क्या कर रहा है, प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर रहा है और एक लोन की रिक्वायरमेंट कर रहा है, ठीक है, बॉन्ड बनाने के लिए H plus से। तो ये हो गया बेस के इन कंपेरिजन, यानी कि वहां वो डोनेट कर रहा है एसिड और यहाँ बेस क्या कर रहा है, प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर रहा है। एग्जाम्पल में देख लीजिए C H three C double O H H two O हो गया, तो सी एच थ्री यहाँ बिल्कुल ब्रेकिंग वैसे हो रहा है, तो यहाँ माइनस चार्ज हो जाएगा, यहाँ एच निकल के यहाँ होगा वाटर के साथ हो जाएगा, यानी कि H three O positive charge बना लेगा। ये यहाँ पर क्या हो गया, बेस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये बेस हो गया, देख लीजिए निगेटिव चार्ज है, यहाँ पर प्रोटॉन क्या कर रहा है, प्रोटॉन एक्सेप्ट, यहाँ पर चला गया प्रोटॉन, यहाँ से डोनेट निकल के प्रोटॉन यहाँ चला गया, ठीक है। तो ये बेस हो गया। Lewis Theory क्या कहती है, according to Lewis theory theory acid is a molecules और ion that can accept a lone pair of electron from a donor compounds. Lewis क्या कर रहे हैं, ऐसा ऐसी मतलब मॉलिक्यूल्स जो क्या कर रहे हो, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को डोनेट करते हो, मतलब according to the Lewis theory acid is a molecule और ion that can accept a lone pair, जो लोन पेयर को एक्सेप्ट करते हो electron from a donor compound, मतलब इस थ्योरी के अनुसार जो लोन पेयर को क्या करते हो, एक्सेप्ट करते हो, मतलब कोई डोनेट कर रहा हो और वो क्या कर रहे हैं, लोन पेयर को एक्सेप्ट कर रहे हैं, ठीक है, वो एसिड होते हैं। और बेस में क्या होता है, base is substance that donate a pair of electron to form a covalent bond with other molecules. मतलब बेस क्या कर रहा है, यहाँ पर लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा है, डोनेट कर रहा है। वहां एसिड कर रहा था, लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर रहा था, ठीक है। तो अब दोनों में डिफरेंस आ गया, वहां एक्सेप्ट कर रहा है लोन पेयर इलेक्ट्रॉन को, डोनर कंपाउंड से ले रहा है तो वो एसिड हो गया। यहाँ पर क्या कर रहा है, base is substance that donate a pair of electron, ये क्या कर रहा है, डोनेट कर रहा है, ठीक, अदर मॉलिक्यूल से बॉन्ड बनाने के लिए, तो ये क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। बात करें इसके एग्जाम्पल की तो C H three N H two plus B H three, तो यहाँ क्या बन गया, C H three N H two के ऊपर पॉजिटिव चार्ज चला जाएगा और बी एच थ्री पे निगेटिव हो जाएगा, ठीक है। यहाँ देख लीजिए लोन पेयर इसके पास, तो ये बेस हो गया, यहाँ पर लोन पेयर नहीं है, ये एक्सेप्ट कर रहा है तो ये लुईस एसिड हो गया, ओके। अब लास्ट पॉइंट हमारा था Buffer solution. Buffer solution के बारे में बात करें तो the solution which resists the change in pH is called buffer solution. यहाँ पर हम आ, बात करें अगर डिफिनेशन की, ये कह रहा है ऐसा सॉल्यूशन या ऐसा कोई सब्सटेंस जिसमें अगर एसिड हम ऐड करें थोड़ी सी अमाउंट में या थोड़े से अमाउंट में बेस ऐड करें तो वो क्या हो जाए, रेजिस्ट, मतलब उसके ऊपर ना तो एसिड ऐड करने पे ना तो उसकी एसिडिटी बढ़ सकती है, ना बेस ऐड करने पे उसकी बेसिसिटी एल्कलिटी बढ़ सकती है, मतलब जो है वो कांस्टेंट रहेगा, रेजिस्ट हो जाएगा, उसे हम क्या कहते हैं, Buffer solution कहते हैं। मतलब थोड़ी सी एसिड या थोड़ा सा बेस ऐड करने पर ना तो उसकी एसिडिटी पे कोई इफेक्ट पड़े, ना उसके बेसिसिटी पे कोई इफेक्ट पड़े, तो उसे क्या कहते हैं, Buffer solution कहते हैं। अब Buffer solution कितने टाइप के होता है, एसिडिक Buffer solution होता है, ठीक है, बेसिक Buffer solution होता है, टू टाइप के Buffer solution होते हैं। एसिडिक क्या होता है, a weak acid and salt with strong base, मतलब एक वीक एसिड होता है और उसका जो साल्ट होता है वो क्या होता है, स्ट्रांग होता है, तो उससे क्या कहते हैं, एसिडिक Buffer solution कहते हैं। जैसे एग्जांपल में है acetic acid and sodium acetate. Basic buffer solution क्या होता है, यानी अल्कली Buffer solution, उसमें क्या होता है, उसका जो बेस होता है वो वीक होता है और उसका साल्ट जो होता है वो स्ट्रांग होता है, वो क्या होता है, बेसिक Buffer solution होता है। वहां पर भी क्या था, एसिड स्ट्रॉन्ग वीक था, यहाँ पर बेस बेस वीक है। तो इसमें एग्जांपल है ammonium hydroxide and ammonium chloride. Example में देख लीजिए तो बोरिक एसिड हो गया, एच सी एल हो गया एंड एन ए ओ एच, ये सारे क्या हैं, Buffer solution हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरी ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी, आपके लिए हेल्पफुल होगी, आपके लिए आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन होगा। तो प्लीज़ अगर आपको ये पसंद आए तो इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.